हेलो एवरीवन, सो हमने जो पोल किया था कुछ दिन पहले, जिसके रिजल्ट्स में आपने मुझे बताया था कि apart from current affairs MCQs आप चाहते हैं कि NCERTs को भी MCQs के थ्रू कवर किया जाए। सो हमने Indian history through MCQ start किया है। इसमें क्लास सिक्स की NCERT से स्टार्ट किया है और इसे हम ट्वेल्थ क्लास की NCERT तक लेके जाएंगे। This is brief introduction about me. My name is Prince Luthra, all India rank 577। और ये जो MCQs हैं आपको UPSC के एग्जाम में, साथ में PSC के एग्जाम्स में और SSC या फिर जहां पर भी हिस्ट्री से रिलेटेड MCQs पूछे जाते हैं वहाँ पे हेल्प करने वाले हैं, ताकि आप वहाँ पे PRELIMS क्रैक कर पाएँ। गूगल प्ले पे एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं नेटमॉक को, ताकि आप ये सारे MCQs को मल्टीपल टाइम रिवाइज कर सकें, मल्टीपल टाइम प्रैक्टिस कर सकें, ताकि एग्जाम से पहले भी ये जो सारे फैक्ट्स हम डिस्कस करते हैं, कॉन्सेप्ट जो डिस्कस करते हैं, वो आपके जहन में रहें और आप एग्जाम के अंदर PRELIMS में जो कट ऑफ जाती है उसके ऊपर मार्क्स लेके आए। पेन और पेपर को साथ में लेके जरूर बैठिएगा, because आपको अपने मार्क्स जरूर कैलकुलेट करने हैं, ताकि आप ये समझ पाएँ कि आप कहाँ स्टैंड करते हैं और आज से कुछ टाइम के बाद आपकी परफॉर्मेंस जो है इंप्रूव हुई है या नहीं। Eight to ten MCQs correct होते हैं तो वो एक्सेलेंट परफॉर्मेंस होगी, six to seven MCQs correct है तो गुड परफॉर्मेंस। ये जो ऊपर के जो दो ब्रैकेट्स हैं ये आपका सेफ जोन होता है, because यहाँ पे सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा आपके मार्क्स आते हैं और आपका जो PRELIMS है वो क्रैक हो जाता है। फोर टू फाइव MCQs अगर आपके करेक्ट होते हैं, ये forty to fifty five percent वाला जोन होता है, जहाँ पे आपको ये श्योर नहीं होता है कि जो कट ऑफ जाएगी उससे मार्क्स आपके ऊपर जाएंगे या फिर उससे नीचे आएंगे। हो सकता है एक या दो मार्क्स से आपका जो एग्जाम है वो क्रैक भी हो जाए या फिर जीरो पॉइंट फाइव मार्क्स से रह भी जाए। तो यहाँ पे forty to fifty five percent वाला जो जोन होता है, फोर टू फाइव मार्क्स वाला, ये डेंजर जोन होता है। Less than equal to three MCQs में चांसेस बहुत कम होते हैं आपके PRELIMS होने के। नेवरदलेस अगर आप यहाँ पे भी फॉल करें नीचे के दो ब्रैकेट्स में, आप प्रैक्टिस करके मल्टीपल टाइम रिविजन करके अपर टू ब्रैकेट्स के अंदर अपने मार्क्स को ला सकते हैं। चलिए आज के पहले क्वेश्चन पे चलते हैं, which is which of the following statement is or are correct. तो दोनों में से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है आपको बताना है, कौन सा कथन सही है। पहला है early manuscripts were written in classical languages, जो पुरानी मैन्युस्क्रिप्ट्स थी वो क्लासिकल लैंग्वेजेस में लिखी गई है। हो सकता है Chinese, Tamil and Latin are the classical languages of the world. तो ये तीन लैंग्वेजेस दी और कहा गया है तीनों जो लैंग्वेजेस हैं क्लासिकल लैंग्वेजेस है वर्ल्ड की। वीडियो को पॉज करना है, अब आपको सोचना है इसके आंसर के बारे में, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो अर्ली मैन्युस्क्रिप्ट जो थी वो हाथों से लिखी जाती थी, हैंड रिटन होती थी और वहां पर उन्हें क्लासिकल लैंग्वेजेस से ही लिखा जाता था। क्लासिकल लैंग्वेजेस कौन कौन सी थी? Classical languages the world Chinese थी, इसके अंदर संस्कृत थी, तमिल थी, ग्रीक और इवन लैटिन को भी क्लासिकल लैंग्वेज कहा जाता है, classical language of the world. तो पहली स्टेटमेंट तो आपकी करेक्ट हो जाती है और सेकंड भी करेक्ट हो जाती है, because चाहे वो चाइनीज हो, तमिल हो या फिर लैटिन हो या फिर संस्कृत हो या फिर ग्रीक हो, ये सभी जो हैं classical languages of the world हैं। आपका जो आंसर होगा वो सी होगा, जिन्होंने सी मार्क किया उनका आंसर करेक्ट है। नेक्स्ट चलते हैं, Consider the following statements. Which of the following above statement is or are correct? Again, question को बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा, करेक्ट पूछा है इनकरेक्ट पूछा है, because अगर ध्यान से पढ़ेंगे क्वेश्चन को तो आपके फिफ्टी परसेंट तो चांसेस करेक्ट होने के वहीं हो जाते हैं, because जब आप क्वेश्चन को मिसरीड करते हैं तो आते हुए भी उसका आंसर आप गलत मार्क कर देते हैं और उस क्वेश्चन को गलत करने में बहुत ज़्यादा बुरा लगता है, because आप जब बाद में अपने पेपर को एनालाइज करते हैं, क्वेश्चन पेपर को, तो आपको समझ में आता है कि दो या तीन क्वेश्चन तो आपके ऐसे थे जो आपने आते हुए भी गलत कर दिए, और ये दो या तीन क्वेश्चन जो कि अराउंड सिक्स मार्क्स के होते हैं और इसकी वजह से आपको जो नेगेटिव मार्किंग मिलती है उसका अलग इंपैक्ट पड़ता है। तो यहाँ पे अगर दो या चार मार्क्स से PRELIMS रुकता है तो बहुत ही बुरा लगता है कि आते हुए क्वेश्चन भी हमने गलत कर दिए और उसकी वजह से एक या दो मार्क्स से हमारा जो क्वेश्चन था, जो हमारे मार्क्स थे, वो कट ऑफ से ऊपर नहीं जा पाए। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं। Stone age is divided into phases. जो स्टोन एज थी वो डिफरेंट फेजेस में डिवाइड करी हुई थी on the basis of quality of stone tools. तो स्टोन टूल्स के बेसिस पर, स्टोन टूल्स एक पैरामीटर था जिसके बेसिस पर स्टोन एजेस को डिफरेंट फेजेस में डिवाइड किया गया। हो सकता है pebble tool, hand axe and cleaver, तो ये डिफरेंट टूल्स दिए हुए हैं, चाहे वो पेबल टूल हो, एक्स हो या क्लीवर हो, ये पेलियोलिथिक एज में जो टूल्स यूज किए जाते थे उसके एग्जाम्पल है। Scraper, crescentic blades are the example of chalcolithic age. तो स्क्रेपर्स और ब्लेड्स को कहाँ यूज किया जाता था? चालकोलिथिक एज में यूज किया जाता था, ये भी हो सकता है। यहाँ पे आपको करेक्ट बताना है कौन सा कथन सही है। वीडियो को पॉज करने का टाइम है, पॉज करिए, सोचिए इसके बारे में, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो यहाँ पे पहली जो स्टेटमेंट है, देखिए अगर सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट को देखेंगे तो यहाँ पे वेरियस एजेस, वेरियस फेजेस की बात करी गई है और सेकंड और थर्ड स्टेटमेंट से ही पता चलता है कि पहली स्टेटमेंट कहीं ना कहीं सही होगी, क्योंकि वेरियस एज के अंदर वेरियस स्टोन्स के एग्जाम्पल दिए गए हैं कि किस टाइप के टूल्स यूज किए जाते थे। और पहली स्टेटमेंट तो यही कह रही है stone age is divided into phases, किसके बेसिस पे? क्वालिटी ऑफ स्टोन टूल्स। तो पहली स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। तो वही मैं कह रहा था आपको, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे तो हो सकता है सेकंड या थर्ड या पहली या दूसरी स्टेटमेंट पढ़ के किसी तीसरी स्टेटमेंट के बारे में हमें हिंट मिल जाए। सेकंड स्टेटमेंट की बात करते हैं। सेकंड स्टेटमेंट कहती है कि पैलियोलिथिक एज के अंदर हम हैंड, एक्स, पेबल और क्लीवर को यूज करते थे, तो हमारी जो सेकंड स्टेटमेंट है वो भी करेक्ट हो जाती है। थर्ड स्टेटमेंट की बात करते हैं, क्या स्क्रेपर और क्रेसेंटिक ब्लेड्स को यूज किया जाता था चालकोलिथिक एज में? देखिए ये जो टूल्स यूज किए जाते थे, चाहे वो स्क्रेपर हो या क्रेसेंटिक ब्लेड हो, ये यूज किए जाते थे नियोलिथिक एज के अंदर। तो हमारी जो सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, लेकिन थर्ड स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट हो जाती है। मैं आपको एक इसमें पिक्चर भी दिखाऊंगा जिसमें पेलियोलिथिक टूल्स को पिक्चर के थ्रू दिखाया गया ताकि आपको समझने में आसानी हो। अब हमने यहाँ पे पेलियोलिथिक एज के अंदर जो टूल्स यूज किए जाते थे वो देख लिए, और यहाँ पे साथ में ही हमने नियोलिथिक के भी टूल्स देख लिए। अब इनके बीच में थी एक मिडल एज, जिसको मिडल फेज कह सकते हैं, यहाँ पे यूज किए जाते थे एरोहेड और साथ में ही बोरर भी यहाँ पे यूज किए जाते थे, राइट। तो इसको भी ध्यान रखिएगा। हमारा जो आंसर है यहाँ पे, हमारा आंसर है ए, क्योंकि फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है। जिन्होंने ए मार्क किया अपने आप को करेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे पैलियोलिथिक टूल्स मैं आपको बता दूं, लोअर पैलियोलिथिक में देखिए राउंड टाइप के टूल्स यूज किए जाते थे और धीरे धीरे इन्होंने शार्पनेस की तरफ बढ़ना शुरू किया, लेकिन मिडिल एज के अंदर भी जो शार्पनेस थी वो इंक्रीज हुई और जो पहले गोल्ड डिजाइन होते थे उससे वो आगे बढ़ गए। लेकिन अपर पैलियोलिथिक में देखेंगे काफ़ी रिफाइंड टाइप के, काफ़ी पैने और काफ़ी शार्प टूल्स जो हैं वो बनाए जा रहे हैं यहाँ पर, राइट। और जैसे ही मिडिल एज में जाएंगे या नियोलिथिक एज में जाएंगे ये और फर्दर डेवलप होते जाएंगे ये जो टूल्स थे। चलिए आप इनके नाम भी याद रख लीजिएगा, जैसे नीडल है, परफोरेटर है, तो ये पूछा जा सकता है कि परफोरेटर किस स्टेज में आया था, तो अपर पैलियोलिथिक में आया था, तो ये नाम भी याद रखने आपके लिए जरूरी है। चलिए flint is a, next question है, फ्लिंट is a, क्या ये ट्री है, ये टूल है, स्टोन है, नन ऑफ द अबव है। यहाँ पे चार ऑप्शन आपको दिए हैं, वीडियो को पॉज करिए, सोचिए इसके बारे में, फिर डिस्कस करते हैं।
चलिए, मैं आपको पहले भी अपने एक वीडियो में बता चुका हूँ जिसमें हमने स्ट्रेटेजीज डिस्कस करी थी PRELIMS को क्रैक करने की। तो यहाँ पे कई बार क्या होता है, इंग्लिश का जो वर्जन होता है ना, उससे आंसर देना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कई बार। तो उसको समझने के लिए आप कई बार हिंदी का अगर उसका अनुवाद पढ़ते हैं तो आंसर देना आसान हो जाता है। सेम चीज़ हिंदी वालों पे भी अप्लाई होती है। कई बार वो हिंदी में क्वेश्चन इस तरीके से होता है, किसी शब्द को इस तरीके से यूज़ किया होता है कि उसका मतलब हमें समझ नहीं आता है, लेकिन अगर उसका इंग्लिश वर्जन पढ़ते हैं तो समझ में आ जाता है। अब इस क्वेश्चन को हिंदी का जो अनुवाद है वो पढ़ के सोल्व करना ज़्यादा आसान है। तो अगर यहाँ पे फ्लिंट पूछूँ या चकमक क्या है, तो यहाँ पे हमें समझ में आता है कि इट्स स्टोन, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। क्लिंट जो होता है it's a kind of stone जो कि पहले के टाइम में यूज किया जाता था, किस लिए, वेपन और टूल्स के अंदर। तो इसका सी इसका आंसर होगा। आपने इसको याद करने का तरीका ये भी है, पहले आपने एक फ्लिंट स्टोन करके कार्टून देखा होगा तो उससे भी याद आप रख सकते हैं इसको। और फ्लिंट वैसे स्टोन्स होते हैं, इसके कुछ इमेजेस दे रखी हैं फ्लिंट की। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर फोर्थ कहता है which of the following is correctly match. तो यहाँ पे मिलान करो का जो क्वेश्चन है इसमें तीन आपको ऑप्शन दिए हैं। तो early stone age, Neolithic age, later stone age को पेलियोलिथिक एज कहते हैं, कॉपर और ब्रॉन्ज एज को चालकोलिथिक एज कहते हैं। तो यहाँ पे तीन ऑप्शन, तीन स्टेटमेंट आपको दी गई हैं और आपको यहाँ पे तीनों को मैच करना है कि कौन सा पेयर मैच करता है। क्या अर्ली स्टोन एज को नियोलिथिक एज कहते हैं, लेटर को पेलियोलिथिक और कॉपर को चालकोलिथिक। और वीडियो को पॉज करिए, सोचिए इसके बारे में, और मैं आपको बता दूं हिंदी वर्जन पढ़ेंगे तो उसका आंसर करना आपके लिए आसान हो जाएगा। वीडियो को पॉज कर दीजिए। चलिए, तो यहाँ पे अर्ली स्टोन एज को पीलियोलिथिक एज कहते थे, हिंदी वर्जन में समझना इसको आसान है। लेटर स्टोन एज को नियोलिथिक, और वैसे भी नियो का मतलब होता है न्यू या लेटेस्ट, तो यहाँ पे इसलिए ये लेटेस्ट स्टोन एज थी, राइट। तो पहली और दूसरी इनकरेक्ट हो जाएगी। तीसरी को देखते हैं, कॉपर और ब्रॉन्ज एज। ये कॉपर और ब्रॉन्ज के जो टूल्स थे वो चालकोलिथिक एज में ही यूज किए जाते थे। तो तीसरा जो हमारा होगा वो हो जाएगा करेक्ट आंसर, हमारा हो जाएगा डी, ओनली थ्री। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ जो कि इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में है और आपसे पूछा है इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट। पहली है the upper part built on a raised platform जिसको सिटाडेल कहा जाता था। इसके अंदर एक अपर पार्ट बना हुआ था जो कि उभरा हुआ था और उसको सिटाडेल कहा जाता था। और यहाँ पे जो फूड यूज किया जाता था इंडस वैली सिविलाइजेशन में वो था वीट और बार्ले, इन दोनों को यूज किया जाता था। Then there was no trading contact, तो इस सिविलाइजेशन का, इंडस वैली सिविलाइजेशन का बाहर की किसी सिविलाइजेशन से कॉन्टैक्ट नहीं था। ये भी हो सकता है। वीडियो को पॉज करिए, सोचिए, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अपर बिल्ट जो रीजन हुआ करता था उसे सिटाडेल ही कहा जाता था। मैं इसकी इमेज दिखाऊंगा आपको। तो पहली स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाती है और इस टाइम पे जो स्टेपल फूड था वो था वीट और बार्ले, तो सेकंड स्टेटमेंट भी करेक्ट हो जाती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये जो सिविलाइजेशन थी अपने आप ही फल फूल रही थी, बाहर के लोगों से भी कॉन्टैक्ट था। जैसे कि जो सिविलाइजेशन ऑफ सुमेर थी, पर्शियन गल्फ में पर्शियन लोग थे, उनके साथ हम ट्रेडिंग कॉन्ट्रैक्ट्स करते रहते थे, हमारा ट्रेड चलता रहता था। तो तीसरी स्टेटमेंट गलत है, हाँ, यहाँ पे कोई आइसोलेशन नहीं था, ट्रेडिंग कॉन्ट्रैक्ट्स चलते रहते थे। आंसर हमारा हो जाएगा डी, क्योंकि फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है। कुछ इस तरीके से दिखता है सिटाडेल।
Okay, so just request, अगर आपको इन वीडियो से हेल्प मिल रही है तो कोशिश करिएगा आप इसे वेरियस ग्रुप्स में शेयर करने की, ताकि बाकी लोगों तक भी ये हेल्प पहुंच सके। चलते हैं किल्न के बारे में पढ़ते हैं। किल्न इज अ, तो किल्न क्या है? क्या ये टूल है, स्टोन है, अवन है या हट है? यहाँ पे वीडियो को पॉज कर सकते हैं, हिंदी वर्जन को भी पढ़ सकते हैं, समझने के लिए आंसर करना हो सकता है आसान हो जाए, हिंदी वाले इंग्लिश को पढ़ सकते हैं। यहाँ पे वीडियो को पॉज कर दीजिए। चलिए, तो जो किल्न है इट्स ए लार्ज ओवन। ये पुराने टाइम में एक लार्ज ओवन होता था। इवन आज के टाइम में भी हम, आपने सुना होगा ब्रिक किल्न को यूज़ करते हैं। किस लिए यूज़ करते हैं? जो ईंटें होती है उनको पकाने के लिए, राइट। तो पहले के टाइम में भी जो ब्रिक्स होती थी या क्ले होती, बेकिंग क्ले होती थी, उनको बेक करने के लिए इसको यूज़ किया जाता था। इवन जो हमारे क्ले के वेसल्स होते थे, जो मिट्टी के बने हुए बर्तन होते थे, उनको भी पकाने के लिए किल्न को यूज़ किया जाता था। इससे होता क्या था, देखिए बर्तन जो मिट्टी का बना हुआ है, अगर आप उसमें पानी डालेंगे तो वैसे तो क्या होगा, वो डिजोल्व हो सकता है, लेकिन जब उसे पका लिया जाता था अवन के अंदर तो उसके बाद उसके डिजोल्व होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। तो इसी चीज़ को, इसी टेक्निक को आज भी यूज़ किया जाता है और पुराने टाइम में भी यूज़ किया जाता था। तो आंसर हमारा हो जाएगा सी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या कहता है? Consider the following statement about Aryans. Aryans के ऊपर चार स्टेटमेंट दिए, मैं मैप भी दिखाऊंगा इससे कंसर्निंग आपको। Aryans first settled in Gujarat, क्या ये सबसे पहले गुजरात में सेटल हुए थे? हो सकता है। Aryans used to be moved according to flow of Saraswati and Ganga. तो जैसे जैसे सरस्वती का फ्लो जा रहा था और बाद में जैसे जैसे गंगा का जा रहा था, उस हिसाब से ही आर्यंस ने मूव करना शुरू किया। Rigveda is prepared by Aryans, तो ये आर्यंस ने बनाया है on the bank of Saraswati, Saraswati के तट पर। Aryans were familiar with the city life, Aryans को सिटी लाइफ के बारे में जानकारी थी, हो सकता है वो सिटी लाइफ को जिया भी करते थे। यहाँ पे वीडियो को पॉज करना है और आपको ध्यान रखिएगा, यहाँ पूछा है इनकरेक्ट, कि इनमें से इनकरेक्ट कौन सा है और इसमें से इनकरेक्ट बताइएगा। चलिए, तो पहले मैं आपको बता दूं, Aryans first settled in Gujarat, now this statement is incorrect. Second, Aryans used to be moved according to the flow of Saraswati and Ganga. Yes, पहले सरस्वती का जो फ्लो था उसके साथ साथ आर्यंस चल रहे थे और बाद में गंगा के फ्लो के साथ साथ। तो यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाती है। थर्ड आता है Rigveda is prepared by Aryans. Yes, Rigveda जो थे वो आर्यन ने बनाया था और कहाँ बनाया था? सरस्वती के बैंक पर। तो तीसरी स्टेटमेंट भी करेक्ट हो जाती है। क्या आर्यंस को सिटी लाइफ के बारे में पता था? जी नहीं, आर्यंस को सिटी लाइफ के बारे में नहीं पता था क्योंकि वो नोमेड्स थे, तो एक जगह से दूसरी जगह पे वो कॉन्टिन्यूसली ट्रैवल करते रहते थे। जहाँ पे पहली बात आती है Aryans first settled in Gujarat, ये स्टेटमेंट गलत है because Aryans first settled in Punjab, right. और उसके बाद उन्होंने साउथ में और ईस्ट में जाना शुरू किया। ये मैप कुछ इस तरीके से, ये जो पंजाब और पाकिस्तान वाला रीजन दिया हुआ है, यहाँ पे फर्स्ट सेटलमेंट हुई थी आर्यंस की और बाद में उन्होंने एमपी, यूपी वाली साइड, राजस्थान वाली साइड मूव करना शुरू किया। This was the second settlement. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट।
Consider the following statement about Aryan system. Aryan system के ऊपर चार स्टेटमेंट दिए हैं। पहला ये क्या गया कि समिति in anyone could speak in king rule, तो जो वहां पे समिति हुआ करती थी उसके अंदर कोई भी बोल सकता था, तो पूरा डेमोक्रेटिक रूल था, कोई भी चाहे तो अपने विचार जो थे वो रख सकता था दूसरों के सामने। इन सभा, सभा में क्या होता था, सिर्फ कुछ ही लोग बोल सकते थे, बाकी लोगों को बोलने का राइट नहीं था। हो सकता है in the Aryan system if a man kill another man he had to give two cows, तो जब एक आदमी दूसरे आदमी को मारता था तो पनिशमेंट के तौर पर दो गायें देनी पड़ती थी, हो सकता है। और वहां पर एग्रीकल्चर हो या मतलब कृषि हो, कैटल रेयरिंग हो, फिशिंग हो, मेटल वर्क, कारपेंट्री हो, ये सारे जो थे वो ऑक्यूपेशन थे आर्यंस के, हो सकता है। यहाँ वीडियो को आपको पॉज करना है और ध्यान रखिएगा आपको बताना क्या है, आपको बतानी है इनकरेक्ट स्टेटमेंट। चलिए, तो समिति के अंदर यस एक डेमोक्रेटिक रूल फॉलो किया जाता था, तो हर किसी को अपने विचार रखने की यहाँ पे स्वतंत्रता दी गई थी। सभा के अंदर जो था सिर्फ लिमिटेड नंबर ऑफ लोग जो थे वही अपने विचार जो थे वो दूसरों के सामने रख सकते थे। Very few people were able to express themselves. In the Aryan system ये होता था, इफ अगर किसी ने मर्डर जैसा एक क्राइम किया है तो उसके अंदर टू काउज नहीं हंड्रेड काउज देनी पड़ती थी। तो यहाँ पे जो थर्ड स्टेटमेंट आपकी है वो इनकरेक्ट हो जाती है। जब बात आती है कि किस तरीके के ऑक्यूपेशंस करे जाते थे, then the fourth statement is right, because चाहे वो एग्रीकल्चर हो, फिशिंग हो, मेटल वर्क हो, carpentry, all these occupations were practised at the time of Aryan. तो ये सारे जो थे ऑक्यूपेशंस को प्रैक्टिस किया जाता था आर्यंस के टाइम पर। तो यहाँ पे चौथी स्टेटमेंट जो आपकी है वो करेक्ट हो जाती है। हमारा आंसर क्या होगा, मैंने आपसे पूछा था कि इनकरेक्ट कौन सा है, तो हमारा जो आंसर होगा वो होगा B, because only third is incorrect, बाकी सभी ठीक है। पहले इस क्वेश्चन को कर लेते हैं, मगध डायनेस्टी के ऊपर है। The capital of Magadha dynasty was Rajgriha. जो कैपिटल थी मगध की वो थी राजगृह, जो कि पटना के पास थी। तो हो सकता है पहली स्टेटमेंट करेक्ट हो। Ajatashatru was the second emperor of Magadha dynasty. तो अजातशत्रु जो था वो सेकंड एम्परर था मगध डायनेस्टी का। और यहाँ पे अजातशत्रु की जो थिंकिंग थी वो ये थी कि आसपास के नेबर्स को कॉन्कर करके पावरफुल बना जा सकता है। ये स्टेटमेंट भी करेक्ट हो सकती है। और आपको बताना क्या है, आपको बताना है कौन सा कथन सही है, which of the following statement is और आर करेक्ट। तो वीडियो को पॉज करिए, सोचिए, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए, the capital of Magadha dynasty was Rajgriha. तो पहली स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, क्योंकि कैपिटल कौन सी थी मगध की, वो थी राजगृह, जो कि पटना के पास पड़ती थी। सेकंड स्टेटमेंट की बात करें, अजातशत्रु जो थे वो सेकंड एम्परर थे, ये भी सही है। और थर्ड स्टेटमेंट की बात करें वो है कि वो आसपास के नेबर्स को कॉन्कर करके पावरफुल बनना चाहते थे। This was the strategy, even he killed his own father and started ruling. तो ये भी चीज इनके बारे में जानी जाती है। तो तीनों स्टेटमेंट करेक्ट होगी, आंसर आपका हो जाएगा सी। नाउ मगध जो रीजन है उसको एक बार मैप पे देख लेते हैं। Let's see. So Magadh was covering West Bengal, Chhattisgarh, Jharkhand, Bihar वाला रीजन जो है, even Madhya Pradesh and little bit part of UP as well. तो ये जो रीजन था पूरा मगध का रीजन है, ध्यान रखिएगा। रिकैप कर लेते हैं टू मिनट्स के अंदर। रिकैप को कभी मिस मत करिएगा, बिकॉज ये जो दो मिनट आप इन्वेस्ट कर रहे हैं ये आपको जो भी फैक्ट्स और कॉन्सेप्ट्स आपने समझे हैं उसको लंबे समय तक याद रखने में काफ़ी हेल्प करने वाला है। तो जब भी रिकैप होता है या फिर आप अपने टाइम में भी रिवीजन करना चाहें तो रिवीजन मल्टीपल टाइम्स करिएगा, ताकि एग्जाम में चीज़ को, उस फैक्ट को, उस कॉन्सेप्ट को रिकॉल करना आसान हो जाए।
तो हमने सबसे पहले पढ़ा था मैन्यूस्क्रिप्ट के बारे में, जो कि क्लासिकल लैंग्वेजेस में लिखी गई है। क्लासिकल लैंग्वेजेस थी तमिल, लैटिन, यहाँ पे संस्कृत भी थी और ग्रीक भी थी। फिर हमने डिस्कस किया था स्टोन एज के बारे में, वेरियस फेजेस में डिवाइड है, पेबल टूल्स इसमें यूज़ किए जाते हैं, क्लीवर यूज़ किए जाते हैं। फिर चालकोलिथिक एज थी जिसमें हम, हमने ये देखा था कि यहाँ पे कॉपर वाले टूल्स मिलते हैं। हमने वेरियस टाइप्स के टूल्स भी देखे थे वेरियस पैलेोलिथिक एजेस के। फिर फ्लिंट के बारे में पढ़ा था, जो कि फ्लिंट स्टोन से आप याद रख सकते हैं, जो कि एक स्टोन है, हिंदी वर्जन भी पढ़ लीजिएगा। फिर इसके एग्जाम्पल देखे थे। देन हमने मैच किया था, अर्ली स्टोन एज जो थी वो पेलियोलिथिक थी, लेटर को नियोलिथिक कहा जाता था और कॉपर को चालकोलिथिक। सी से कॉपर स्टार्ट होता है, सी से चालकोलिथिक, तो इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। Then we discussed about Indus valley civilization, जिसके बाहर से कॉन्टैक्ट्स थे, वीट और बार्ले का यूज़ किया जाता था और सिटाडेल का एक कॉन्सेप्ट था वहाँ पर। ये सिटाडेल हमने देखा था। इसके बाद हमने पढ़ा था किल्न के बारे में, जो इसको आप मैंने बताया था, हिंदी वर्जन पढ़ लीजिएगा। It was a very big oven जिसके अंदर जो वेसल्स थे उसको बेक किया जाता था, साथ में ही ब्रिक्स को भी बेक किया जाता था। फिर हमने आर्यंस के बारे में पढ़ा था कि वो सबसे पहले पंजाब में थे, फिर उन्होंने धीरे धीरे वहाँ से अपना एक्सपेंशन करना शुरू किया। आप देख सकते हैं यहाँ पे पंजाब और यहाँ पे यूपी उत्तराखंड वाला रीजन है, पाकिस्तान का रीजन है, यहाँ पर इवन जम्मू भी इंक्लूडेड है। फिर हमने पढ़ा था इसके बाद आर्यन सिस्टम के बारे में, जिसमें समिति हुआ करती थी, सभा हुआ करती थी। समिति में डेमोक्रेटिक राइट था सबके बोलने का, लेकिन सभा में ये राइट नहीं दिया गया था, तो ये ध्यान रखिएगा। साथ में ही जो उनके वेरियस टाइप्स के ऑक्यूपेशन हमने डिस्कस किए थे, कैटल रियरिंग, एग्रीकल्चर और in the case of punishment, जब आप मर्डर करते हैं और उसमें पनिशमेंट होती है उसमें सौ गायें जो थी वो देने का प्रोविजन था, ये भी ध्यान रखिएगा। लास्ट में हमने देखा था कैपिटल जो थी वो राजगृह थी और यहाँ अजातशत्रु सेकेंड एम्परर थे जिन्होंने आसपास के नेबर्स को कॉन्कर करना शुरू कर दिया था। ये रीजन था इनका। रिकैप हमारा कंप्लीट होता है। Let's see the marking. तो एट टू टेन एमसीक्यूज अगर आपके करेक्ट है then of course excellent performance, six to seven good performance, you are in the safe zone, congratulations. नीचे के दो ब्रैकेट्स में अगर मार्क्स हैं even then it is all right, you can always practice and you can always improve your marks. जितनी भी गलती हुई है यहाँ पे एनालाइज कर लीजिएगा ताकि यूपीएससी के एग्जाम में वो गलतियाँ रिपीट ना हो। आगे आने वाले लेक्चर में ऑफकोर्स NCERTs को हम कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे क्लास सिक्स के नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। If you want to talk to me, Telegram, Instagram, Facebook का जो लिंक है वो नीचे दिया गया है। You can subscribe the channel और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि चाहे वो हिस्ट्री का एमसीक्यूज हो या लक्ष्मीकांत एमसीक्यूज करंट अफेयर्स, उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thanks for watching, have a nice day.